हाय गाइस कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों, आज बड़ी चटपटी रेसिपी आई है आपके लिए। मैं लेके आई हूँ नमकीन केक। हम केक बनाएंगे, सॉस से उसे गार्निश करेंगे, भुजिया डालेंगे। कभी बच्चे कुछ डिफरेंट खाना मांगते हैं ना, और आप उन्हें कुछ बढ़िया खिलाना चाहते हैं वही चीज़ों से, लेकिन कुछ इतने नया रूप देकर कि बनाने वाले को मज़ा आए, खाने वाले को मज़ा आए और बच्चों को इस तरह से इंटरेस्टिंगली कोई चीज़ खिलाई जाए तो बच्चे खुश हो जाते हैं। तो हम आज बना रहे हैं सॉल्टी यानी नमकीन केक। इसके लिए सूजी ले रहे हैं। सूजी लेंगे एक कप और साथ में हमें दही चाहिए होगा आधा कप के करीब। तो आप खट्टा दही ले सकते हैं, ताज़ा दही ले सकते हैं, बहुत खट्टा ना लीजिए। और इसमें हम डेढ़ टीस्पून, डेढ़ से दो टीस्पून इनो ऐड करेंगे। इनो के साथ थोड़ा सा पानी भी चाहिए क्योंकि बैटर बनाने के लिए थोड़ा सा पानी हमें चाहिए। सादा पानी ले रही हूँ मैं। तो सबसे पहले क्या कीजिए, एक बॉल लीजिए। तैयारी ऐसे करेंगे हम, पहले बॉल में डालेंगे सूजी और उसमें दही डाल देंगे। तो ये मैं आधा कप के करीब नाप कर दही ऐड कर रही हूँ। ताज़ा दही है, हल्का सा खटास है, बस ज़्यादा खट्टा नहीं है। अब इसे मिक्स कर लेते हैं और अकॉर्डिंगली देखिए अभी सख्त लग रहा है बैटर, तो हमें थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा। तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं और बैटर बनाएंगे और आधा घंटा इसे हमने रेस्ट भी कराना है। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, तो ये आधा टीस्पून मैंने इसमें नमक ऐड किया है। तो अभी इसे मिक्स करते हैं। तो बैटर थोड़ा सा सख्त लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। आप देख लीजिए इतनी कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए। फिर हम इसे ढकेंगे, बाकी तैयारी करेंगे। उतनी देर तक हमारा बैटर रेस्ट कर लेगा। सूजी नहीं फूलना होगा, फूल जाएगी। इसे ढक के एक तरफ रखते हैं और अब हम Vegetable Cake बना रहे हैं। तो Vegetable Cake के लिए हमें जो जो सब्जियाँ चाहिए उसकी तैयारी करेंगे। साथ ही इस पतीली में मैं केक बना रही हूँ, तो पुरानी पतीली है मेरी, इसमें मैंने थोड़ा तेल लगा लिया और अच्छे से तेल लगाइए, किनारों पर भी तेल लगा लीजिए। और नीचे देखिए मैंने फॉयल पेपर जो है वो रख दिया है, क्योंकि जब हम केक को डीमोल्ड करेंगे तो चिपक जाएगा तले से, तो हम छुड़ा नहीं पाएंगे। तो ये हमारे पास एल्युमिनियम फॉयल होगी तो ईजीली हो जाएगा काम। एल्युमिनियम फॉयल को ऐसे ही थोड़ा सा अंदाजे से काटिए, तले पर रखिए और उस पर भी तेल ज़रूर लगाइए। और ये देखिए सब्जियां मैंने ली हैं, मेरे पास फ्रोज़न कॉर्न है, फ्रोज़न मटर है, थोड़ा अदरक डालूंगी, स्वाद बढ़ेगा, थोड़ी हरी मिर्च तीखेपन के लिए, शिमला मिर्च है, गाजर है, प्याज है। आप इसमें बीन्स डाल सकते हैं, ब्रोकली डाल सकते हैं, फूल गोभी डाल सकते हैं, पनीर के टुकड़े काट के डाल सकते हैं। जितना न्यूट्रिशियस बनाना चाहते हैं बनाइए। और इस केक को हम स्टीम कुक कर रहे हैं। आप किसी भी वेसल में, किसी पतीले में बना सकते हैं, कढ़ाई में बना सकते हैं, बस ढक्कन उसका अच्छे से फिट हो जाए और ये पतीली भी उसमें आराम से आ जाए। तो हम पानी डालेंगे तले में, कोई भी नीचे बेस पे कटोरी या जाली रखेंगे, ऊपर बर्तन रखेंगे, ढककर गर्मा गर्म पकाएंगे पकाएंगे स्टीम कुक करेंगे। अब हम सब्जियों को हल्का सौते कर रहे हैं थोड़ी तेल में, ताकि सब्जियों के फ्लेवर्स जो है एनहेंस हो जाएं, बढ़ जाएं, टेस्टी हो जाएं ज़्यादा।
पहले अदरक और हरी मिर्च को सौते कीजिए और फिर सारी सब्ज़ियाँ साथ में डाल दीजिए और इन्हें पाँच मिनट हमने सौते करना है बस। बाकी जो भी इनकी कुकिंग होगी, जब केक पकेगा तो स्टीम कुक में हमारी सब्ज़ियाँ भी कुक हो जाएँगी। तो बस इन्हें तेज़ आँच पर पाँच मिनट हमने सौते करना है अच्छे से। स्वादानुसार इसमें नमक डालिए। नमक हमने केक के बैटर में जो सूजी हमारी घोल कर रखी है उसमें रखा है। अब हम सब्जियों के लिहाज से, सब्जियों के हिसाब से इसमें नमक डाल रहे हैं। तो थोड़ा सा ही नमक डालिए, मिक्स कीजिए। इनो में भी नमक होता है। अब मैं इसमें थोड़ी हल्दी डालूँगी ताकि मेरा केक जो है बहुत अच्छा येलो शेड में आए, इसमें सब्जियाँ दिखें, सुंदर सा केक दिखे। तो थोड़ी सी हल्दी डालिए और थोड़ी सी लाल मिर्च, बस दो तीन चुटकी, थोड़ा सा फ्लेवर बढ़ाने के लिए। बस हमारी सब्जियाँ पिछले पाँच मिनट से मैं तेज़ आंच पर सौते कर रही हूँ और हल्दी का कच्चापन चला गया है, हमारी जो सब्जियाँ सौते हो गई हैं। और ये जो बैटर है ये भी रेस्ट कर चुका है, हमारे नमकीन केक का बैटर जो है रेस्ट कर चुका है। अब हम इसमें सब्जियाँ डाल रहे हैं और सब्जियाँ मैंने ठंडी नहीं करनी है। आप देख सकते हैं ये रखे रखे हमारा बैटर जो है सख्त भी हो गया है। हम इसमें अकॉर्डिंगली थोड़ा सा दो चार चम्मच पानी जो डलेगा डाल देंगे। अभी इसमें सब्जियाँ मैं डाल रही हूँ और सब्जियाँ मैंने ठंडी नहीं की, गर्म है हल्की हल्की वही ऐड कर दी है मैंने। देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है हमारी डिश, कितनी न्यूट्रिशियस भी होने वाली है और बच्चों को कॉर्न कितना अच्छा लगता है। बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगा हमारा ये नमकीन केक। इसे मिक्स कीजिए अच्छे से। तो देखिए बैटर बहुत सख्त लग रहा है, इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे। तो आप चम्मच से नाप कर दो से चार चम्मच पानी डालिए और इसे मिक्स कर दीजिए। मैंने अंदाजे से ऐड किया है, आप कंसिस्टेंसी देख लीजिए। तो बढ़िया सा हमारा केक का बैटर जो है, नमकीन केक का बैटर बन गया। अब इसमें इनो डाल रहे हैं। तो एक कप सूजी है, डेढ़ कप सब्जियां हैं, तो मैं इसमें डेढ़ सैशे ही इसमें ये डाल रही हूँ, हमारा इनो है। तो यानी कि एक डेढ़ टीस्पून होती है, तो दो सवा दो चम्मच के करीब, छोटे चम्मच के करीब इसमें इनो पड़ गई, या फिर आप डेढ़ सैशे समझिए। हल्के हाथ से मिक्स कीजिए। देखिए इनो ने अपना काम कर दिया है और ये बैटर बिल्कुल अच्छे से फर्मेंट हो गया है इंस्टेंटली। और ये जो हमारा केक का हमने टिन बना कर रखा है, इसमें मैं ऐड करती हूँ। बस आप तले पर एल्युमिनियम फॉइल लगाना ना भूलिए, नहीं तो निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब इसे हम फटाफट से स्टीम कुक करने के लिए रख देते हैं। पानी खोल रहा है, ये कटोरी घूम रही है, इसे सेंटर में कीजिए। ऊपर रखिए अपनी केक वाले टिन की पतीली, फटाफट से लगा दीजिए ढक्कन और इसे हमने 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक करना है। तो फ्लेम को आप बिल्कुल कम नहीं करेंगे, एकदम से तेज़ नहीं करेंगे तो पानी सूख जाएगा। तो मीडियम से थोड़ी सी तेज़, मतलब अगर आपकी मीडियम में लो हो जाती है तो हल्की सी तेज़ आंच पर ही पकाइए। पंद्रह मिनट में हमारा केक बिल्कुल अच्छे से पक जाएगा। तो ढक्कन हटाकर देख लेते हैं, पंद्रह मिनट हो गए हैं। देखिए तो बिल्कुल कुक्ड लग रहा है।
आप ऐसे नाइफ को डालकर देखिए देखिए नाइफ बिल्कुल क्लीन बाहर है। That means ये सॉल्टी केक हमारा नमकीन केक बनकर रेडी है। ज़रा सा ठंडा होने दीजिए क्योंकि बहुत गर्म है अभी। तो इसे हल्का ठंडा करते हैं, फिर इस किनारों से छुड़ाकर इसे डिमोल्ड करेंगे। तो इसे इस तरीके से किनारों से छुड़ाइए। ये देखिए इस तरह से, क्योंकि चिपक जाता है तो बस आप ऐसे थोड़ा सा चाकू से आप किनारों से छुड़ा लेंगे तो ईजीली हम इसे निकाल सकेंगे पतीली से। अब इसे इस तरह से प्लेट पर पलट देते हैं। बहुत गर्म है अभी तो आप किसी कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए आराम से निकल आया है। अब ये फॉइल पेपर है, इसे भी निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारे फॉइल पेपर से बैटर जो है चिपक गया है, बहुत अच्छे से कुकिंग हो गई है, इवनली कुकिंग हुई है। और आप ये सोच ही सकते हैं अगर इस पर फॉइल पेपर ना होता तो कैसे निकलता ये। तो देखिए गर्मा गर्म टेस्टी हमारा सॉल्टी नमकीन केक, सब्जियों से भरा सब्जियों वाला केक बन के रेडी है। अब केक बनाया तो गार्निश करते हैं ऐसे ही थोड़ा सा मैं साइड्स पर थोड़ी केचप डाल रही हूँ जो कि बहुत टेस्टी लगेगी इस रेसिपी के साथ। आप मीठी चटनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इमली की खट्टी मीठी चटनी। ऊपर थोड़ा भुजिया सेव लगा दें, जो भी भुजिया सेव आपके पास रखा है क्रंच के लिए, और दिखने में सुंदर भी लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। और थोड़ी सी हरी चटनी भी लगा देते हैं ताकि ये टेस्टी भी हो जाए। देखिए थोड़ी सी हरी चटनी मैंने डाल दी है सेंटर में, जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे कीजिए। तो लीजिए हमने बना लिया है नमकीन केक जो कि खाने में बहुत डिलीशियस है और बनाने में बेहद आसान है और एकदम लाइट है। अगर आप डाइट कर रहे हैं, केक खाना चाहते हैं और आपको लग रहा है यार मीठा है और बर्थडे पर केक नहीं काटना चाहते मीठा, तो आप सॉल्टी केक से काम चला सकते हैं। नहीं तो बच्चों को कुछ अलग कह रहे हैं ना यार नाश्ते में क्या कुछ अच्छा खिलाएं, तो इस तरह से केक बना दीजिए। बच्चे भी खुश होकर काटेंगे, खाएंगे, उन्हें मज़ा आएगा। कुछ वही चीज़ें इंटरेस्टिंग वे में अगर पेश की जाएँ तो खाने वाले को, बनाने वाले को, दोनों को अच्छा लगता है। तो मैंने तो ये केक बना लिया है, मुझे तो मज़ा भी आ रहा है खाने में चटनियों के साथ, और बीच में भुजिया का क्रंच आ रहा है और अच्छा लग रहा है। आप भी बनाइएगा, आपको अच्छी लगी होगी रेसिपी तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। और बहुत अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलेगा। आपसे फिर मिलूंगी नई रेसिपीज़ के साथ। और सब्जियां इतनी स्वाद लग रही हैं कह नहीं सकती। अपना ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, अच्छा खिलाइए, और हाँ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।